नमस्कार दोस्तों, Bike Comparos में आप सबका स्वागत है। आज हम होंडा क्लिक और Maestro Edge की तुलना करेंगे। तो कौन सी स्कूटर सस्ती है, कौन सी ज़्यादा कंफर्टेबल, किसका पिकअप बेहतर है, किसका माइलेज अच्छा है, ये सारी जानकारी पाने के लिए देखते रहिए Maestro Edge versus Honda Click का बाइक कंपेरो रिव्यू। तो आइए बात करते हैं कीमत और फीचर्स की। होंडा क्लिक की कीमत है अड़तालीस हज़ार रुपये ऑन रोड जयपुर, तो वहीं Maestro Edge के एल एक्स मॉडल की कीमत है साठ हज़ार रुपये, जो क्लिक से बारह हज़ार रुपये महंगी है। Maestro Edge Cliq से महंगी ज़रूर है, लेकिन उसमें कई सारे ऐसे फीचर्स हैं जो क्लिक में मौजूद नहीं हैं, जैसे टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन, 12 इंच का फ्रंट व्हील, आगे पीछे एलॉय व्हील्स, टेल लैम्प के ऊपर दिया हुआ external fuel filler cap, under seat storage lamp, trip meter, side stand reminder और पास स्विच। दोनों स्कूटर्स में कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम और सीट के नीचे मोबाइल चार्जिंग पॉइंट उपलब्ध है। माइलेज की बात करें तो हमारे विश्लेषण के दौरान होंडा क्लिक का माइलेज Maestro Edge से 4 किलोमीटर प्रति लीटर ज़्यादा पाया गया। Maestro Edge का माइलेज था लगभग 50 किलोमीटर प्रति लीटर और होंडा क्लिक का चौवन किलोमीटर प्रति लीटर। परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले 30 साल हीरो मोटर्स होंडा के मक्खन स्मूथ इंजन इस्तेमाल कर रहा था, लेकिन हीरो और होंडा के तलाक के बाद हीरो अपने खुद के इंजन विकसित करने लगा है। Maestro Edge में हीरो ने विकसित किया हुआ 110 सीसी का इंजन है, जो पुरानी Maestro के होंडा इंजन जितना अच्छा नहीं है। सबसे बड़ा फ़र्क है उसका स्मूथनेस, जो पुराने होंडा इंजन से काफ़ी ख़राब है। दोनों स्कूटर्स में लगभग 110 सीसी का इंजन है और 8 बीएचपी पावर, लेकिन होंडा क्लिक Maestro Edge से 8 किलो हल्की है। इतना ही नहीं, क्लिक का टॉर्क भी Maestro Edge से थोड़ा सा ज़्यादा है और उसका अधिकतम टॉर्क Maestro Edge से हज़ार पंद्रह सौ आर पी एम नीचे उपलब्ध है। इस वजह से क्लिक का पिकअप Maestro Edge से काफ़ी बेहतर है। Maestro Edge का गियरिंग भी क्लिक से थोड़ा सा लंबा होने के कारण उसका टॉप स्पीड क्लिक से थोड़ा सा बेहतर है, लेकिन दैनंदिन इस्तेमाल के दौरान अच्छा पिकअप होना अच्छे टॉप स्पीड होने से ज़्यादा उपयुक्त होता है। अब बात करेंगे पकड़ और सस्पेंशन की। होंडा आज भी ट्रेलिंग लिंक टाइप का घटिया सस्पेंशन इस्तेमाल कर रहा है, खासकर क्लिक में, जिसे होंडा ने ग्रामीण मार्केट्स के लिए बनाया है, उसमें तो अच्छे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन होने चाहिए थे। होंडा का ट्रेलिंग लिंक सस्पेंशन गड्ढों को तो ठीक से सोख पाता ही नहीं और आपातकालीन परिस्थिति में ब्रेक्स लगने पर स्कूटर के अगले हिस्से को ऊपर उठाता है। इसके कारण अगले पहिए की पकड़ छूट जाती है और स्कूटर्स फिसलने की संभावना बढ़ जाती है। Cliq में ब्लॉक पैटर्न ट्रेड वाले टायर देके होंडा ने थोड़ी सी सुधारना लाई है। Maestro Edge में 12 इंच का फ्रंट व्हील और टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मौजूद है, जो टूटी फूटी सड़कों पे Cliq से बेहतर कंफर्ट देता है। सीटिंग और कंफर्ट की बात करें तो Honda Cliq का सीट 743 mm है, जो Maestro Edge से 32 mm कम है। इस वजह से छोटे कद के चालकों के लिए और महिलाओं के लिए Honda Cliq ज़्यादा मुनासिब पड़ती है, क्योंकि स्कूटर पे बैठने के बाद उनकी एड़ियाँ आराम से ज़मीन तक पहुंचती हैं। दोनों गाड़ियों में लंबा चौड़ा और काफ़ी आरामदायक सीट मौजूद है और सीट के निचले हिस्से में हेलमेट और बाकी सामान रखने के लिए पर्याप्त जगह उपलब्ध है। क्वालिटी और मेंटेनेंस की बात करें तो होंडा ने पिछले 50 सालों में यह साबित कर दिया है कि उनकी स्कूटर्स अन्य किसी भी प्रतिस्पर्धियों से ज़्यादा टिकाऊ और भरोसेमंद होती हैं। होंडा विश्व का सबसे बड़ा इंजन उत्पादक है, यह तो आप जानते ही होंगे। इसके विपरीत हीरो हाल ही में अपने खुद के इंजन्स विकसित करने लगा है। आमतौर पर इंजन गियरबॉक्स जितना स्मूथ होता है उतना ही टिकाऊ भी होता है, मगर हीरो का नया इंजन और ऑटोमेटिक गियरबॉक्स स्मूथनेस के मामले में होंडा से काफ़ी बुरा है। टिकाऊपन के मामले में वो कितना भरोसेमंद है ये आज से तीन चार साल बाद ही पता चलेगा। लेकिन ध्यान रहे, हीरो का नया इंजन उनके आज तक के होंडा से लिए हुए इंजन जितना टिकाऊ और भरोसेमंद होगा, ऐसा सोचने की गलती बिल्कुल भी मत करना। तो अब बारी है अंतिम निर्णय की। Maestro Edge के 10-15 फीचर देखकर और नई नवेली स्कूटर का विश्लेषण करके देश के अधिकतर स्कूटर परीक्षक Maestro Edge को विजयी घोषित कर चुके होते, लेकिन 4-5 साल के इस्तेमाल के बाद गाड़ी की हालत कैसी रहेगी इस बात को वो हमेशा नज़रअंदाज करते रहे हैं। 15 साल पहले की बात है जब काइनेटिक नोवा 135 लॉन्च हुई थी, तब इन्हीं टू व्हीलर परीक्षकों ने उसकी एक्टिवा के साथ तुलना करके नोवा 135 को विजयी घोषित कर दिया था। काफ़ी सारे ग्राहकों ने उनकी बात मानकर नोवा खरीद भी ली थी, लेकिन आज उस नोवा 135 का नामो निशान भी रास्ते पे नहीं, सड़कों पे भी नहीं दिखता। मगर उसी समय के अधिकतर होंडा एक्टिवा आज भी अपने फ़र्ज़ निभा रहे हैं। इसलिए जब तक हीरो के नए इंजन्स का टिकाऊपन साबित नहीं हो जाता, होंडा Cliq ही इस तुलना की निस्संदेह विजेता रहेगी।
अगर आपको होंडा क्लिक या Maestro Edge की बाकी स्कूटर्स के साथ कंपैरिजन देखने में दिलचस्पी हो तो लाइक करें, हमारे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब करें और अपनी प्रतिक्रिया दर्ज करने के लिए नीचे दिए गए कमेंट सेक्शंस का इस्तेमाल करें। धन्यवाद।